के नए वीडियो पे हैक होने के बाद उनकी पहली वीडियो आई थी और उनका जो मुनेटाइजेशन डिजेबल हो गया था मैं इंस्टेग्राम स्टोडी देखा इनका मुनेटाइजेशन इनेबल हो चुका है तो मेनी मेनी कॉंग्रेचुलेशन टू हिम जब भी वो वीडियो बनाते थे तो वीडियो देखने के बाद बिलकुल भी अच्छा नहीं फील होता था लगता था यार यह बंदा पिछले दो तीन साल से लगतार इंटर्टेइन किया ज लेता हूं और मज़ा आता है आप लोग के साथ देखने में और उनको सैड देखना फिर थोड़ा सच्छा नहीं लगता था लेकिन यार जब मुनेटाइजेशन ओन हुई तो इन्होंने वीडियो अपलोड करने से पहले वो इंस्ट्राम पर लगाया था और मुनेटाइजे जो फायदा दे सकती है रजाशमो को मैं वीडियो के अंत में बात करूँगा या बीचे में बात करूँगा अंत तक बने रहेएगा इससे पहले रजाशमो ने एक अपलोड किये वीडियो माई यूट्यूब चैनल गॉट हैग तो चली देखते हैं आवीगा जैसा कि आपको पता होगा कि मेरा यूट्यूब चैनल हैक हो गया तो ये कहाली है उसकी कि ये कैसे हुआ क्यूं हुआ कब हुआ और अब क्या सीन है मेरी आपसे ये रूक्वेस्ट है कि आप ये वीडियो प्लीज पूरी देखें मेरी आपसे ये रुक्वेस्ट है कि आप ये वीडियो प्लीज पूरी देखें अब हुआ कुछ यूँ कि मैं सुबा को सो रहा था और मुझे कॉल आई अपने दोस्त नॉमान की सुबा साथ बज़े उसने कॉल की मुझे बड़ा गुसा आया सुबा भाई सुबा फोन किया था और मुझे बड़ा गुसा आया ये मतलब कम से कम 10 से 12 वाद सुबाई जिकर कर चुक है मैंने ये बाद नोडिस करी है तो सारी जमीन मेरे पाउन से निकल जिकर करें परिशान तो बो चोटा सा वड़े मैं मैं बहुतरा गया कि ये क्या हो और उसके बाद सीन ये है कि मुझे समझ नहीं आई ये सुबा का टाइम था मैं किसको बोलता कि यार चैनल है को गया है कोई मेरी मदद करो तो हमेशा की तरह मैं ड़की भाई क्योंकि मेरा पडोसी है और मेरे करीब रहता है तो मैंने का यही वंदा है मेरी यह कर सकता है इस वक्त में उसको फोन किया उस ने का के आजो मेरे घर में जैसे उसके घर गया उसने अपने भाई का लेपटाप दिया अपना नहीं दिया कि वह है कर दे अपने भाई का लैप्टॉप दिया कि चलो इसका उसका हो भी गया तो क्या फड़क पड़ता है उसका कुछ है नहीं यह मैंने उसके लैप्टॉप पे साइनन करने कोशिश की तो उननों का भई एक घंटा पहले आपका पास्वर्ट चेंज हो गया तो यह छोटी छोटे मिनी मिनी हार्ट अटेक्स मुझे आ रहे थे पास्वर्ट मैंने तो चेंज किया ही नहीं था फिर उसके बाए यह सीन्दा के भई किसी भी तरह कर कुरा के न कौन सा ट्रिक साइथ वह कोड जेनरेट होता है मतलब शायद कोड मिलता है आप कोड को आप डालोगे तो शायद आप लॉग इन कर सकते हो साथ यह वाला ट्रिक डॉन्ट नो मैं भी तो यूट्यूबर हुए था कोई ट्रिक कर लिया चैनल अपना मैं अलब चैनल मेरे पास पास आ गया लेकिन बैट सीम यह हुआ कि वह एक घंटे की एक विंडो थी और उस विंडो में जो हैकर था उसने लाइफ स्ट्रीम चला दिये एलन मस्क के जिसमें वह बिटकोई की बात कर रहा था अब वह लाइफ स्ट्रीम इलीगल है उस इलीगल लाइफ स्ट्रीम के लोग को यूट्यूब ने कैंसल किया आपको समझा रही है कुछ फिर मेरे घंटी बजी कियार दो दिन पहले चीज हुई थी जो बड़ी सस्पिशस थी और वो यह था देगो मैं बताता हूँ एक सेकंड एक सेकंड समो भाई देगो एडसेंस एकाउंट होता ना और यूट इस प्रोडक्त है इस एकंड ओपने यूट्यूब से करना होता है लिंक अब यूटूब के मॉनेयाटाइशन में जाओगे तो हाँ पर रहता है link your adsense account उस पर click करोगे तो adsense का login करने के लिए आता है आप login कर दोगे तो फिर आपका link हो जाता है फिर आपकी वीडियो पर जितने भी views आएंगे वो adsense calculate करते रहता कि इस वीडियो पर ये views अभी आएं उसके बाद उस हिसाब से उस पर ad जो सर्फ करते रहता है और जितने भी revenue बनते हैं वो सारे revenue जो है आपके adsense account में जो है वो आने लगते हैं और हर घंटे आप चेक कर सकते होगी इस घंटे मेरे कितने revenue बने बारत तारीक को जितना पिछले जिसमान लो ये august चल ला है तो जुलाई के जितने भी पैसे बने थे वो august के बारत तारीक को show होने लगते हैं और 22 या 23 तारीक को आपके adsense आपके bank account में wire transfer आ जाते हैं अगर सरकारी bank है तो 30 तारीक में लग जाएगा मेरा 22 को आजाता है क्योंकि मेरा ICI ECI bank है तो ये होता है पुड़ा मसला पता नहीं इस वीडियो में भाई ने समझा है कि नहीं मैंने ये किया है मुझे ये पता है मैंने समझा दिया चली आगे देखते हैं गेम का कि आप गेम रन करें अगर आपको अच्छी लगती है तो आप गेम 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 एक सकेंड एक सकेंड कैसे हुआ था सर फिट से बोले सर अरे अब खुश होने वाले ये पता है मुझे क्योंकि मैंने देख लिया आपको अच्छी लगती है मतलब इनका सब कुछ हो गया है तब ही तो एक ठीक था चलो सर आगे वाले है कर के पास है मॉनिटाइजेशन यूट्यूब ने कैंसल किया आपको समझा रही है कुछ फिर मेरे दिमाग की घंटी बजी के यार दो दिन पहले चीज हुई थी जो बड़ी सस्पिशस थी और वह यह था कि मेरे पास स्पॉंसर आया था गेम का कि आप गेम रन करें अगर वह इलिजबेट उसका नाम था इलिजबेट यू कल्मा नसीब नहीं होगा जहनु बज़ेगा नहीं मिलेगा फैर दो दिन गुजर गये कुछ हुआ नहीं तो मैंने का चलो इजी सीन है और फिर अचानक से यह मुझे वाक्या सुनने को मिला कि तुम्हारा चैनल है को गया तो हैकर्स ने पूरा जहना मेरा सेशन कोपी पेस कर लिया था अपने विंडो से आने के गुगल को भी पता नहीं चला कि किसी और कंप्यूटर से लॉग इन हुआ है उसके बाद हम लोग को भी एक ऐसा अटैक मतलब यह कोरोना वाइरस का जितना जादा था उसमें हम लोग बहुत जादा रशिया से मेरे विउस भी नहीं आ रहे है मैं पिछले एक महिने से कोई वीडियो भी पब्लिश नहीं किया हूं और मुझे स्पॉंसर्शिप के मेल आ रहे हैं मालो मुझे आते विए जिस मैंने आइको ऑप्शन किया है फोरा बेट किया है किताबों का रिव एक फुल फ्लेष वीडियो के कितने लेता हूं दस मिनट पंदरा सेकेंड बताने के कितना लेता हूं विबसाइट के बारे में तो हम लोग को पूछा जाता है कि आप कितने पैसे लोगी मालो मैंने बोल दिया फाइनड्र डॉलेस ठीक है तो मैं ऑग्जांपल दे रहा हू मालो बाद में वो 350 डॉलर्स पे हो जाता है फिक्स लेकिन जो कुरोना वाइरा चल रहा था उस समय हर रोज 4-5 स्पॉंसर्शिप के मेल आ रहे थे और उसमें सीधा सामने से भाईया मैं तेरे को यहां तो सामने से भाईया यह डॉलर तो यह पागल समझें तो हम लोग ने रिप्लाई देना बंद कर दिया था हम लोग ने मतलब जितने भी रियक्सन चैनल से लाइक एम्ब्रोज रियक्सन पंजाबी रियल टीवी स्वागी डी ब्रेंचोव क्रिश्ना व्यूज इस आरवने ऐसे जो डारेक्ट पैसे मांग रहे थे हम इतने आपको दे देंगे निकोशियेट नहीं कर रहे थे हम लोग ने उनको रिप्लाई देना ही बंद कर दिया और जब रजाशमो का चैनल हैक हो था ठीक दो तीन दिन बाद एक गूगल के तरब से मेल आया पंजाबी रियल टीवी को जो बहुत फेमस है पंजाबी रियल टीवी को आया कि आपका जो गूगल एकाउंट है वो हैक हो रहा है कोई ट्राई कर रहा है पासवर्ट बगारा करने का या एसेस करने का फ्रॉम रश्या सो आप प्लीज इसको चेंज कर ले तो बंदे ने स्क्रींशोट लिया ग्रूप में बेचा तो यह बहुत साथ हो रहा है तो ऐसे जो है आप बद सकते किसी भी लिंक पर क्लिक बिल्कुल भी नहीं करें और अगर आप यूटूब है और मोनेटाइज है तो किसी भी लिंक पर क्लिक नहीं कहरें और जिस इमेल डी से अपनी यूटूब का चैनल बना है और जीस इमेल अपने ए्टसने अकांट बना है वह तोनों इमेल आई टी जो है अपनने अबाउट सेक्षन में नहीं दें जो बिजनेस के लिए आपने आगे यह experience है मैं भी शेयर कर रहा हूं अब रजा शेयर करेंगे YouTube Creator Team जो है उससे बात करना शुरू कर दी live chat पे उन्होंने पूरी detail मुझे से ले ली मैंने सारी दे दी एंड में उन्होंने का कि भाई हम आपको एक agent assign करते हैं Leslie यह आपकी email पर आगे help करते जाएगी फिर YouTube support team से मुझे link मिला चार-पांच दफा के इधर जाओ इसको क्लिक करो recover कर लो मैं जैसे ही किया वह attempt भी fail हो गया च्छटी साथवी दफा उन्होंने मुझे जो link दिया उससे मेरा adsense account recover हो गया शोकर है लेकिन अभी भी monetization on नहीं हुई मैं आपको यह समझाता हूं कि यार दिए गूगल adsense account जो है वह आपका account है जैसे कोई bank account होता है monetization जो है आपकी वीडियो पे लगती है ads लगते और monetization के त्रू जो पैसा आता है वह आपके adsense account में जाता है लेकिन फिर भी कुछ नहीं है यानि के वह मतलब समझे रहो मतलब bank account है मेरे पास लेकिन जो पैसे उसमें आते है ना जो श्रोत है जो source है पैसे का वह sourcey desirable है मतलब job करता हूं तो salary account में salary आती है अब job ही नहीं है ठीक है जो company में job करता हूं वह company बंद वह देहीं नहीं है जाओ पैसे तो account फाल्तु में पड़ा हुआ हुआ है तो यह वाला scene हो गया था तो मैं पाकर तुम्हें खो दिया वरी जो feels है ना वह मैं आ रही थी क्यार मैं कुछ कर नहीं मेरे पास channel भी है लेकिन मैं कुछ कर नहीं सकता मैं पैसे कमानी सकता है अबी प्रिटेंट कर रहा है कि यार सब अभी भी हैगद है लेकिन है नहीं बता रहा हुआ तो मैं कोई liberty chalk पर आट के तीन बजे नाड़े खुशेची पार है वन्दा भी सब खतम हो जाएगा बरबाद हो जाएगा फिर मैंने रिलाइस किया कि मेरी मां की धुआओं के बाद अगर कोई powerful force मेरे पास है तो वह है आप लोग जी हां आप तुम अगर तुमने ट्वीट किया है Twitter पे मेर आखर कार एक एसा लिंक आगे जिसको मैंने क्लिक किया तो मेरी मौनिटाइजेशन भी इनेबल हो गई यानि को गूगल एटसन से कनेक्ट हो गई मैंने आपको बट बड़ी खुश खबरी बता दिये तो पर फिलिंग आगया और फिर खतम हो गया और फिर वापिस आगया अब मेरे पास एक थेंक्यू की लिस्ट है जिसमें बडे नाम है और आपने यह सुनना है मेरा आपसे बादा है किस बोरिंग नहीं होगी मुझे पता है जैसे थेंक्यू अब उधार शुव सुनेंग कर लोग शुरू हो जाते हैं लोग शूरु हो जाते हैं अएफंग यह वो डिएड़ तो गिव मी बर्थ, I want to thank my parents because वो वाज एक्साइड तो गिव मी बर्थ वाज़ देन वाज़ देन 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 गार्वेश इस नहीं है मैं शौट करगूँगा और प्रसाइस chronological order में जाऊंगा ताकि कोई भी बंदा मिस ना हो और अब chronology समझे और में ले रहा हूं उसका मतलब यह नहीं कि जो पहले आ गया वो फस्त आ गया है ठीक है तो जी सबसे पहले thank you to no man जिसने में जो कॉल की जो मेरा दोस्ते सुबार जिसने मुझे उठाया उसके बात thank you to ducky बाई जिसके पास में क्या और सारा मैंने मसला हल कर दिया रिकवर कर दिया चैनल अब ड़की बाई और मेरा रिष्टा यह है वह हम पड़ोसी है मुझे लगता है कि वह नहीं होता जो पड़ोसी आता है कि चीनी मिल दूसरी दफा बातार अच्छ यह वाला पड़ोसी नहीं होगी मैं इसी तरह जाता हूं उसके बात जो भी होता है न मैं इतनी चीजें ले चुका हूं मैं असे इतनी फेवर ले चुका हूं I am so indebted लेकिन thank you ducky बाई I love you thank you वकार जका क्योंकि उसे मिझे कॉल करके सुबा बताया था कि यह जो लाइफ स्ट्रीम चल एक फाइल लिखवाई है जिसमें पूरा केस जो हमने लिखा है कि भाई यह वा फिर यह वा यह वा रात के ढ़ए तीन बजे तक वबंदा लिखता रहा है लिखता रहा है इतनी लंबी आठ पेजिस की फाइल मुझे लगता उसने खुद कभी अपने कॉलेज के लिए भी को लिखनी होती है तमीज वाली तुम तमीजदार कहीं से हो नहीं तो तुम मुझे एमेल दिखा दो मैं उनका जवाब दे दूमा तो जितनी भी बात हुई है इमेल पे वो सारी बाते उन्हें मुझे बताई है यह कॉपी कर और इधर पेस्ट करके सेंड गर दे क्योंके जहर स तुम जब दे कर के सेंड कर और जो जो एक शिसने कर और था जो जो आज़ ऑगद कर दो एक यह कर करेंगे यह कुछ तुम जब दो जिसके बाद बूल रहा है अम रिली सॉरी लेकिन सारी युट्यूबर टीम ने ने बड़ा उन्हे बड़ा सपोर्ट किया इवन एक प्लान तो यह था कि मुझे इतने यह लोग धयालू है कि अपने रेवनु में से कुछ परसंटेज सब ने रखी थी कि हम जब तक समों का मसला हल नहीं होता यह मुसको दे देंगे भाई पहले न आप पर लिस लाइव आ यार दो घंटे के लिए लाइव आदो एक बार बता तो दो कि भाईया मेरा एटसंस एकाउंट में ना मेरे मुनेटाइजिशन नहीं है या भाई सूपर चैट काम आगा यार लाइव आतो जाओ यार क्या बात कर रहा है सब कुछ न कुछ तो या पांस डॉलर तस डॉलर अगर पांसो बंदे भी दे दिये एक लाग एक लाग दस प्रेट कर लो या वात कर रहा है यार तो ऐसा कोई मसला आने वाला थे हैं तो यहार है कम्यूनिटी थैंक्यू मुझमल असन जैदी कि आपने हायर अथर्टीज पर मेरी बात पोचाई थैंक्यू जुने जो जुने जो भाई थैंक्यू एक पूरी अलैदास फेडियो बना थैंक्यू सोमच मुरू भाई या फॉलो अप रखने के लिए कि भी क्या बना क्या नी था और और मेंशन में खावर भी आता है पिंडीए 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 शेयर इपिंडीए ओला बोई वो मेरा बड़ा अच्छा दोस्ते उसमें मझे का के यार मैं ट्राय कर रहा हूं इंडिया वेना तेरा ये ट्रेंट चलाओ मेरी बात शाथ हो रही है हम तो रफ्तार से शाउट आउट लेने लगे थे कि हैस्टेक मोनेटाइज खुजली लेकिन शुकर है उससे पहले मसला हो गया थैंक्यू रे फ्रम टी सीरीज थैंक्यू हमजाल यह पर शेर यह थैंक्यू तुम्टम की सारी टीम यंग स्टेनर्स शामून स्माइल सबने ट्वीट्स किये मज़े सपोर्ट दिखाई थैंक्यू सो मच यार जिस जिस जिए में जो भी नाम बूल रहा है मैं रिली सॉरी लेकिन लव यू और अब जो थैंक्यू आरहा है वो सबसे और वर्वेंड मैंने इंस्टरग्राम पेगगए हमें देखा नदक को I lived well Curry को गया मजे यह दिल का कुई connection सबख्यो हमारा एक ऐसा connection है हाँ फटो आठ गनेक्शन है यार जोस अफाइस। ख्रण दिन्स वेतर से लाफ यार इस से बड़ी और क्या हो सकता है मेरे लिये को चीज को लोग मेरी बुरी खबर पर इतने असर्दा होगे के वो रो रहे जानने आखरी बात करने लगा हमाना तो इसलिए बास्किट थोड़ी और बढ़ाने का सीन है तो एक और चीज है पेट्रियोन मैं आपको बता देता हूं अगर आपको नहीं पता हूं तो पेट्रियोन एक ऐसा प्लैट्फॉर्म 掌य स्पॉंसर्ट नहीं है प्लिज सुन लो पेट्रियोन एक वेबसाइट है ऐसा प्लैट्फॉर्म है जहांपे कोई आर्टिस अकौंट बनात ejerc और आप लोग fans आप उस account पे मैं समझा देता हूँ मैं समझा देता हूँ देखो Patreon Patreon है कैसा है जैसे AdSense है AdSense में monetization होती है आप super chat donate करते हो तो सारा AdSense में जाता है और महीने के last में 22 तरी को आपके account में आ जाता है उसी तरह कैसे Patreon है Patreon एक अलग से जहाँ पे सारे आर्टिस्ट अपना account बनाते है और आप उस website पे login करके अपने जो भी creator है उनके page पे जाके आप पैसे donate कर सकते हो मालो मुझे शमो भाई बहुत पसंद है मुझे इन्हें financial support करना है तो मैं patreon.com पे जाओंगा समो भाई का जो page है वहाँ पे जाओंगा और वहाँ पे मैं 10 डॉलर, 20 डॉलर, 25 डॉलर, 30 डॉलर, 100 डॉलर जो भी है जो मेरी इक्छा है जो मेरी हिम्मत है उससे मैं जो है वो इनको donate कर दूँँगा और वो donation इनको support as a financial support मिलेगा लेकिन patreon में दिक्का तो नहीं है लेकिन वो थोरे सा charges जो है वो 10-15% खुद रख लेते हैं बाकि जो है वो creator को दे देते हैं तो यह adsense अगर adsense नहीं भी हो तो patreon से अगर support मिल रहा है financial तो भाई वो बढ़िया है जैसे join का जब बहुत सारे channels है जिसके निचे आप join का button आप देख रहे होगे join पर करोगे तो कुछ पैसे आपको donate करने पड़ते हैं जो आपकी एक्षा हो उस हिसाब से financial support मिलता है तो यह पूरा चीज है patreon का तो बढ़ और याल जो भी 15-20 दिन चला है यह बाद बहुत जादा टेंस वाला महौल था खासका twitter पे twitter पे तो तहलका मजगा था सारे पाकिस्तानी इंडियन्स लगे हुए थे monetize खुजली हैस्टेक के साथ बरे बरे यूटूबर साथ आ रहे थे और एक national मुद्दा बन गया था कि भाईया support करना है और monetize करवाना है खुजली फैमिली को तो करवाना है और भाई बिना कुछ किये ही जैजाकार नहीं होती कोशिश करने वालों की हार नहीं होती शमो भाई थोड़ा सा हिम्मत हार कहते सुरू के दो तीन दिन में उन्होंने वीडियो बनाई थी पोला था कि अब नहीं होगा तो मैंना नया चैनल बना लूँगा एक साल में एक मिलियन कर देना है तो उसवक्त देखके अंदर से बड़ा दुख भी हुआ था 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 यहार मेरे जैसे थोड़े नहीं हो सोड़े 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 सब्सक्राइटर मिलियन में हो यार थोड़ा सा हिम्मत करो बंदा उसके बाद क्य पाकिस्तानी गवर्मेंट की पबजी को अन्बैन करवा दिया शमो भाई का हैक हो गया उस बंदे ने ये भी बोल दिया था कि मेरे पास इतना स्पेस पड़ा हुआ है गूगल मेरे आओ पाकिस्तान में यहां पर ऑफिस खोल के जाओ ऑफिस खोलने के लिए बकायता से जग का बहुत बड़ा इस है तो यार शमो भाई जो है फिलाल एकांट रिकावर हो गया सब कुछ नॉर्मल है लेकिन मैंने सुरू में बोला था कि अगर एक चीज जो हो फायदा हुआ है शमो भाई को उस तरीके से नहीं ऐसा फायदा कोई लेना नहीं चाहता है इतना डिप्रे सारे कौन सी थे लेकिन एक प्रो निकल के आया है कि ट्विटर पर चला है मोनेटाइज खुजली फैमिली जो यूट्यूब यूज करते हैं किसी दूसरे सेक्संस का वीडियो देखते हैं कुकिंग देख लिए गाने देख लिए उनको रजा शमो का पता नहीं था उनको भी पता है कि रजा शमो कोन है अब उनको भी पता है कि खुजली फैमिली कोन है इंडिया में भी खुजली फैमिली ट्रेंडिंग पे तो नहीं गया लेकिन हैस्टैक चला तो जरूर था इंडिया में भी पता है रजा शमो कोन है इंडिया में पता है रजा शमो कोन है ठीक है त मिलियन से 2 मिलियन के असपा से जरूर जाएंगे तो यह चुछ है और आज 15 अगस्त आज इंडिया सकते हैं अंगे सब्सक्राइव मैं ट्रावल कर रहा था इसलिए वीडियो पोच्ट नहीं कर पाया तो है वी बिलिटेट इंडिपेंडेंस चेट हुआ पाकिस्तानी जाहिंद हुआ वन्दे मात्रम